हेलो चिल्डन क्या दिख रहा है आपको पेड बरगत का पेड क्या ये शुरू से बरगत का पेड ही रहा होगा जैसे छोटा बच्चा होता है फिर धीरे से बढ़ा फिर बढ़ा फिर बढ़ा फिर एकदम ग्रोन अप तो ये शुरू से बरगत कप्र रहा होगा हाँ, पहले पौधा, इस तरह है का फिर शुरू से पौधा ही रहा होगा क्या रहा होगा, बीज, जिसको हम इंग्लिश में मोलते हैं, सीड, इस तरह से सीड, एक बीज, अंकुरित होके, पौधा, पौधा, बड़ा होके, एक पेड, एक व्रिक्ष, विशाल का है इसी प्रोसस को, एक छोटे से बीज को, एक विशाल व्रिक्ष में परिवर्टित होने का जो प्रोसस है, जो प्रक्रिया है, आज हम इस कविता में, आपके चैप्टर सिक्स में पढ़ेंगे आए, सारे बच्चे अपनी individual books निकाल ले, अपनी व्यक्तिगत किताबों को निकाल ले, और pencil लेके तयार हो जाए पहले, जैसा हम करते आए हैं, पहले मैं पढ़ूँगी, फिर आपको time मिलेगा कि आप पढ़ें उसके बाद मैं इसको आपको समझाओंगे चलिए शुरू करते हैं आपकी कविता, chapter number six In the heart of a seed In the heart of a seed buried deep, so deep A dear little plant lay fast asleep Wake, said the sunshine and creep to the light Wake, said the voice of the rain drops bright The little plant heard and it rose to see what the wonderful outside world might be Now, it's time for silent reading ध्यान से पढ़िये किस शब्द को मैंने किस तरह से पढ़ा है और teacher खासतोर पे ध्यान देंगे कि सारे बच्चे silent reading करें कुछ, अगर आपको ऐसा लग रहा है कुछ बच्चे ठीक से pronunciation नहीं कर पा रहे हैं जो कमजोर हैं एक बार उनसे पढ़भा के देखिए हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक आप लोग जल्दी से एक बार silent reading कर लिजे